Zaheer Iqbal से शादी के बाद सोनाक्षी को नहीं मिलेगी Satruthan Sinha की प्रॉपर्टी में हिस्सा। तो वहीं सोनाक्षी को Satruthan Sinha नहीं देंगे एक भी फूटी कौड़ी। तो वहीं पिता की संपत्ति में नहीं है एक्टर सोनाक्षी का नाम। मनमुटाव इंटरफेथ मैरिज, परिवार वालों की नाराजगी तो वहीं समाज वालों की नाराजगी। लेकिन तमाम खबरों के बाद आखिरकार सोनाक्षी ने अपने long time boyfriend Zaheer Iqbal के साथ शादी के बंधन में बन चुकी है। लेकिन अब दोनों को लेकर ऐसी भी खबर आ रही है कि Satruthan Sinha करोड़ों की संपत्ति के मालिक है और उनके पास पाँच घर है। लेकिन अब बताया जा रहा है कि शादी के बाद उनमें से किसी पर भी सोनाक्षी का हक नहीं है। लेकिन अब Satruthan Sinha की प्रॉपर्टी पर उनकी पत्नी और दोनों बेटों का हक है। लेकिन वहीं अब सोनाक्षी शादी करने के बाद अपने पति Zaheer Iqbal के साथ एक नई प्रॉपर्टी में शिफ्ट हुई है और मुंबई के बांद्रा में एक फ्लैट लेकर अपनी नई दुनिया बसाई है। लेकिन हैरानी तो आपको इस जानकर होगी कि सोनाक्षी ने नया घर उधार पैसों से खरीदा है और सोनाक्षी ने पिता की 210 करोड़ की प्रॉपर्टी छोड़ अब कर्ज के पैसों से नया घर लिया है। लेकिन अब इसी पर तमाम सवाल उठाए जा रहे हैं कि क्या सोनाक्षी का शादी के बाद माँ बाप की जायदाद पर कोई हक नहीं रहा और एक्टर सोनाक्षी ने इस घर को खरीदने के लिए ग्यारह करोड़ अट्ठावन लाख रुपए अपने पापा से लिए और वहीं चार करोड़ अपनी मां पूनम सिन्हा से उधार लिए हैं। लेकिन अब ऐसी तमाम खबरें सामने आ रही है कि सोनाक्षी को अपने पापा की प्रॉपर्टी में से कोई हिस्सा नहीं मिलेगा। और इस पर शत्रुघ्न सिन्हा ने भी कहा था कि मेरी बेटी सोनाक्षी अब सेल्फ डिपेंड है, अच्छा कमा रही है, उसे किसी का मोहताज होने की जरूरत नहीं है। और आपको बता दें Satruthan Sinha लगभग पचास सालों से फिल्म इंडस्ट्री में एक्टिव है और शत्रु जी के पास पांच बंगले हैं, जिसमें से दो पटना, एक देहरादून, एक दिल्ली और एक मुंबई में है। और Satruthan Sinha 210 करोड़ की संपत्ति के मालिक हैं। और Satruthan Sinha के जिस घर का नाम रामायण है उसकी कीमत लगभग अट्ठासी करोड़ रुपए बताई जाती है। लेकिन अब हैरानी की बात यह है कि सारी प्रॉपर्टी Satruthan Sinha ने अपने बेटों के नाम पर रखी है, लेकिन Sonakshi Sinha के नाम पर उन्होंने कुछ नहीं लिया है। वेल, फिलहाल के लिए इतना ही। आप क्या कहना चाहेंगे इस पर कमेंट करके कमेंट बॉक्स में हमें अपनी राय जरूर बताइए।